Show how square root five can be represented on the number line. देखो ये मैंने number line ले ली, यानी कि रियल लाइन ले ली। ये मान लो इसका ज़ीरो पॉइंट है, ज़ीरो के बाद ये वन टू थ्री, ये बराबर के डिस्टेंस पे मैंने तीन पॉइंट्स बना दिए और इस साइड को ये वन टू थ्री फोर इन्फिनिटी तक इधर और माइनस वाली वैल्यूज़ इधर, ठीक है। तो हमें बेसिकली इसी पे ही फोकस करना है क्योंकि इधर कहीं square root फाइव बनेगा। देखो अगर आपको याद हो हमने square root टू कैसे बनाया था। Square root टू के लिए हमने क्या किया था कि आप वन लेंथ की, ठीक है, इस साइड की लेंथ वन मान लो और इतनी ही लेंथ परपेंडिकुलरली इधर अगर मैं ड्रॉ करूं, ये वन हो ये वन हो, तो ये जो मेरा डिस्टेंस आएगा इसको ए बी सी मान लो, तो ए सी स्क्वायर जो है वो क्या होता है, A B square plus B C square. क्यों? पाइथागोरस थ्योरम, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो होता है वो बाकी दोनों साइड्स की स्क्वायर के सम के बराबर होता है। तो ए सी स्क्वायर मेरा कितना आ जाएगा, वन स्क्वायर, क्योंकि ए बी वन है, बी सी भी वन, वन स्क्वायर, तो यानी कि टू, तो ए सी कितना आ जाएगा, ए सी स्क्वायर मेरा टू आ गया, तो ए सी हो गया square root टू। तो ये मैंने square root टू बना लिया। अच्छा, अब square root टू के ऊपर अगर मैं फिर से वन लेंथ का एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करूं, ये square root टू हो चुका है, ये फिर से वन है, तो अगर मैं इन दोनों को ज्वाइन कर दूं, इन दोनों को मैं ज्वाइन कर दूं, तो square root two square plus one square ये मुझे square root three देगा। इसकी लेंथ, इसको मैं डी मान लेता हूँ, ठीक है, तो ये मेरे को square root three मिल गया। इसी तरह से मुझे square root फोर मिल सकता है। अब मैं ऐसा कर तो सकता हूँ कि square root टू बना लिया, फिर square root three बना लिया, square root four, square root five. अब square root फाइव के लिए मुझे ये पूरा spiral बनाने की ज़रूरत नहीं होती, ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए बताया, क्योंकि square root फोर जो है वो एक्चुअली टू के बराबर होता है और टू जो है वो हमें number line पे डायरेक्ट वैसे ही मिल जाता है। अब इसको हम ऐसे समझते हैं, अगर मान लो मेरे पास ये एक साइड है जिसकी लेंथ है टू, ठीक है, और इसके ऊपर मैं एक और लाइन ड्रॉ कर देता हूँ परपेंडिकुलरली जिसकी लेंथ हो वन, ठीक है, ये टू लेंथ, ये वन। तो अब मैं इन दोनों को अगर ज्वाइन कर दूँ, इसको मान लो ए, ये बी और ये सी, तो ए सी स्क्वायर कितना आ जाएगा, A B square plus B C square, है ना, because of Pythagoras theorem. तो ए सी स्क्वायर कितना आ जाएगा, ए बी स्क्वायर कितना है टू, तो टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर, और बी सी स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर कितना हो गया वन। तो यहाँ से ए सी स्क्वायर कितना आ गया फाइव, ए सी स्क्वायर फाइव, इसका मतलब ए सी कितना हो गया square root फाइव। तो यानी कि ये जो मेरी लेंथ है ये square root फाइव बन जाएगी, राइट। तो हमें इसको ड्रॉ करने के लिए सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, ये number line पे टू के ऊपर एक लाइन ड्रॉ करनी है जो इसका हाफ हो, राइट, जो इसका हाफ हो, यानी कि ये अगर यहाँ से लेके ये डिस्टेंस जो है ये कितना बनता है टू, ये लाइन टू है, ठीक है, इतना डिस्टेंस उसको मैंने टू माना, यानी कि ये मैंने एक्चुअली दो इंच लिया था, ठीक है। तो एक इंच मैंने इस तरफ को वर्टिकली परपेंडिकुलरली एक लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है। अब इसको अगर मैं इसके साथ ज्वाइन कर दूं, ये मैं अगर इसको इसके साथ ज्वाइन कर दूं और O इसको बोलूं A, इसको बोलूं B, तो मैं क्विकली यहाँ लिख देता हूँ कि ओ बी स्क्वायर कितना हो जाएगा, हो जाएगा O A square plus A B square because of Pythagoras theorem. तो इसका मतलब ओ ए स्क्वायर, ये मैं ज़ीरो को ही ओ बोल रहा हूँ यहाँ पे, ओ ए मेरा कितना है टू, तो two square plus A B, A B मैंने वन लिया था, तो A B square is one square is equal to five हो गया। तो यहाँ से ओ बी मेरा कितना आ जाएगा, ओ बी, यहाँ से ओ बी मेरा कितना आ जाएगा square root फाइव। तो ये डिस्टेंस square root फाइव हो गया। तो अब मुझे क्या करना है, मैं इस कंपास को खोलूँगा, ये मैं बिल्कुल इतना खोलूँगा जितना ओ बी है, ठीक है। तो ओ बी के बराबर मैंने खोला, तो यानी कि मैंने कितना खोल लिया इसको, square root फाइव, क्योंकि हमने अभी अभी कैलकुलेट किया कि ये डिस्टेंस जो है ओ बी ये square root फाइव है। उसके बाद अगर मैं ओ पॉइंट से बी से होते हुए एक आर्क ड्रॉ करूं जो रियल लाइन को कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करती हो, तो वो जहां उसको इंटरसेक्ट करेगी वो रियल लाइन के ऊपर जो पॉइंट होगा वो होगा square root फाइव। तो square root फाइव यहाँ पे लाई करता है रियल लाइन के ऊपर। अच्छा देखो, इसमें ना इस बात से कंफ्यूज नहीं होना कि वन यहाँ कैसे आ गया, टू यहाँ कैसे आ गया। देखो ये एक रियल लाइन की रिप्रेजेंटेशन है। मैं ऐसे भी कर सकता था कि जैसे मैंने ये एक लाइन ड्रॉ की, ठीक है, मैं इधर से ले लेता हूँ, ये मैंने एक लाइन ड्रॉ की और ये एक पॉइंट लिया और ये बिल्कुल एक एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे मैंने पॉइंट्स लगाने शुरू कर दिए। तो इसको ज़ीरो मान लिया, इसको वन, इसको टू, इसको थ्री, तो ये डिस्टेंस अब मेरे का टू हो गया। तो number line की रिप्रेजेंटेशन अब मैं इतनी सी लाइन पे कर रहा हूँ। तो उस केस में जो मैं परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करूँगा वन लेंथ की, ठीक है, वो वन सेंटीमीटर मेरी इस तरफ को जाएगी, तो ये यहाँ परपेंडिकुलर हो गया। तो उसके बाद अगर मैं इन दोनों को ज्वाइन कर देता हूँ, ये मैं अगर ज्वाइन कर देता हूँ तो ये जो मेरा ये जो साइड है ये square root फाइव हो जाएगी, ठीक है। और फिर मैं यहाँ से एक ऐसे ही आर्क लगाऊंगा तो यहाँ पे मेरा square root फाइव मिल जाएगा, राइट। तो ये सिर्फ रिप्रेजेंटेशन है, ये सिर्फ रिप्रेजेंटेशन है, आप कैसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, पॉइंट्स को पास रख लो, दूर रख लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। बात यह है कि आपकी मेजरमेंट्स जो हैं वो कंसिस्टेंट होनी चाहिए। यहाँ अगर एक एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे मैंने वन टू लगाया है, तो फिर हर जगह एक एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे ही वन टू थ्री फोर होगा। अगर मैंने एक एक इंच के डिस्टेंस पे वन टू लगाया तो फिर एक एक इंच के डिस्टेंस पे ही वन टू होगा। ये एक इंच, ये फिर से एक इंच, तो फिर इधर भी एक इंच लेना पड़ेगा, तभी ये वन की लेंथ कंसिडर होगी। और ये वाली कितनी थी, यहाँ से लेके यहाँ तक टू की लेंथ, ठीक है। अब इसकी जो अगली एक्टिविटी है उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि जो tutorial मैं ऑलरेडी square root टू और square root थ्री के लिए कर चुका हूँ, एक ही वीडियो में हमने ये दोनों बनाए थे और स्पाइरल बनता जा रहा था square root two, square root three, square root four के लिए। आप उस वीडियो को व्यू कर लेना, ठीक है, तो उससे आपकी एक्टिविटी जो है कंप्लीट हो जाएगी। So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.